नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं Aryan online classes. तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है Class 10th social science मतलब सामाजिक विज्ञान मॉडल क्वेश्चन पेपर 2022। इसमें टोटल प्रश्नों की संख्या है 40 और 1 से 40 तक के जो है प्रत्येक प्रश्न जो है महत्वपूर्ण है, जो कि हर बार बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं। इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें, बिल्कुल आप लोग को 1 से लेके 40 तक के सभी प्रश्नों को देखना है, ठीक है। और हाँ, आप हमें लास्ट में कमेंट करके बताना 1 से लेके 40 तक के प्रश्नों में से आप लोग कितने प्रश्नों का आंसर जानते थे। इससे फ़ायदा क्या होगा, आपने अभी तक क्या पढ़ा आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगा। अभी तक आप क्या जान रहे हो ये चीज़ आप लोग अच्छी तरह से जान सकते हैं। 1 से लेके 40 तक के प्रश्नों का जवाब देके आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। तो भाई ये सेट जो है दूसरा है, इससे पहले जो है एक सेट हो चुका है, पहला सेट का वीडियो बन चुका है। अगर आप लोग नहीं देखें तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, जहां से आप लोग जाके देख सकते हैं। तो आइए कर लेते हैं सारे प्रश्नों को। सबसे पहला प्रश्न है, मेजनी, मेजनी का संबंध किस संगठन से था? ऑप्शन ए है लाल सेना, ऑप्शन बी है कार्बोनरी और ऑप्शन सी है पिलिक हेटेरिया और ऑप्शन डी है डाइट। जो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एक नंबर का वो हो जाएगा कार्बोनरी, मतलब मेजनी का जो संबंध था कार्बोनरी संगठन से था, ठीक है। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारे पास है दूसरा नंबर, और दूसरा नंबर है रूस में जार का अर्थ क्या होता? ऑप्शन ए है पानी पीने का बर्तन, पानी रखने का मिट्टी का पात्र, ऑप्शन सी है रूस का सामंत और ऑप्शन डी है रूस का सम्राट, ठीक है। तो आप लोग को इसका जो राइट आंसर जानना है डी, ठीक है, रूस का सम्राट को रूस का जार बोला जाता है, ठीक है। जार मतलब ऐसा नहीं समझेंगे कि पानी का बर्तन हो जाएगा या पानी रखने का पात्र हो जाएगा, ये चीज़ नहीं समझना है। आप लोग को याद रखना है रूस में जार का जो अर्थ होता है रूस का सम्राट को रूस का जार कहा जाता है। देखिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अब देखो ये प्रश्न तो बहुत ही ज़्यादा वीवीआई है, लगभग बार पूछा ही जाता है। हुआ हुआ आंदोलन किस प्रकृति का था? हुआ हुआ आंदोलन जो था किस प्रकृति का था? ऑप्शन ए है क्रांतिकारी आंदोलन, ऑप्शन बी है धार्मिक आंदोलन, ऑप्शन सी है साम्राज्यवादी समर्थक आंदोलन और ऑप्शन डी है बुद्धिजीवी आंदोलन। तो तीसरे नंबर का जो आप लोग का राइट आंसर हो गया बी, धार्मिक आंदोलन था। कौन सा था? धार्मिक आंदोलन।
अगला प्रश्न हमारे पास है चौथा नंबर, भारत में खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था। भारत में खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था, कब हुआ था? इसका राइट आंसर आप लोग को करना है 1920 में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारे पास है पांचवा नंबर, 1917 ईस्वी में भारत में पहला, भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित हुआ? जो 1917 में भारत में पहला जूट मिल किस शहर में स्थापित हुआ? तो आप लोग को इसका राइट आंसर करना है ए कोलकाता। कहाँ हुआ था जूट मिल सबसे पहले 1917 में? कोलकाता में। अगला प्रश्न हमारे पास है छठे नंबर, और छठे नंबर है पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण होता है हुआ? मतलब या पूंजीपति, पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण होता है? पूंजीपति मतलब जो थोड़ा सा अमीर आदमी, सिंपल सी अपनी भाषा में बोला जाए तो किसका होता है? पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण होता है? आंसर करना है उपयुक्त सभी, डी। श्रमिक वर्ग जो मजदूर वगैरह सब होते हैं, मध्यम वर्ग मिडिल क्लास और कृषक वर्ग मतलब किसान वर्ग में जो आते हैं। अगला प्रश्न हमारे पास है सातवें नंबर, और सातवें नंबर है प्राचीन काल में किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप, एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? जो प्राचीन काल थे, प्राचीन काल में ही किस स्थल मार्ग से एशिया और यूरोप का व्यापार होता था? ऑप्शन ए है सूती मार्ग, रेशम मार्ग, ऑप्शन सी है उत्तर पथ और ऑप्शन डी है दक्षिण पथ। तो सातवें नंबर का जो राइट आंसर करना है बी करना है, रेशम मार्ग के द्वारा होता था। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे पास है आठवें नंबर, और आठवें नंबर है कि गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? जो गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? आठवें नंबर का राइट आंसर करना है बाइबल। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा बाइबल। अगला प्रश्न हमारे पास है नब्बे नंबर, और नब्बे नंबर हर बच्चा जानता होगा, राष्ट्रपिता के नाम से किसे जाना जाता है? राष्ट्रपिता के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का महात्मा गांधी, महात्मा गांधी बी। और इसको ही बापू के नाम से भी हम लोग जानते हैं, भारत का राष्ट्रपिता थे। अगला प्रश्न हमारे पास है दसवें नंबर, कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप के रूप में उभर कर आए? कौन सा सामाजिक वर्ग बुद्धिजीवी वर्ग के रूप में उभर के आए? दसवें नंबर का जो राइट आंसर करना है डी करना आप लोग को, मध्य वर्ग। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी।
अगला प्रश्न हमारे पास है ग्यारह नंबर, और ये जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? बिहार में संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जयप्रकाश नारायण। और ये भी पूछा जा सकता है कि जयप्रकाश नारायण की मृत्यु कब हुआ था। जो बिहार में जो थे संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किए थे जयप्रकाश नारायण, और इसका पूछ दिया जाए कि वर्ण मतलब जन्म कब हुआ था, आप लोग को याद रखना है ग्यारह अक्टूबर, ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो में। कहाँ में हुआ था? सारण में। कहाँ? सारण में, ठीक है। और हाँ, यदि इसके मृत्यु के बारे में पूछ दिया जाए तो आठ अक्टूबर, आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में हुआ था। कहाँ हुआ था? पटना में हुआ था। कहाँ हुआ था? पटना में हुआ था। तो जन्म और मृत्यु हम आपको साथ में बता दिए। अगला प्रश्न हमारे पास है, टीपू सुल्तान शासक थे। टीपू सुल्तान कहाँ के शासक थे? जो बारह नंबर है, बारह नंबर का जो प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा मैसूर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारे पास है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? देखिए यहाँ पे आप लोग को याद रखना है तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारे पास है चौदह नंबर, और चौदह नंबर में कह रहा है कि भारतीय समाचार पत्रों के मुक्तदाता के रूप में भारत के कौन गवर्नर जनरल विख्यात हैं? तो चौदह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी, चार्ल्स मेटकॉफ। अगला प्रश्न हमारे पास है, अगला प्रश्न जो है हमारे पास है पंद्रह नंबर, नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने कौन सा स्थान चुना? नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने कौन सा स्थान चुना? तो पंद्रह नंबर का राइट आंसर हो जाएगा दांडी। और दांडी यात्रा भी उसी को बोला जाता है। नमक कानून तोड़ने के लिए गांधी जी ने कौन सा स्थान चुना? दांडी। और नमक का जो आज तक जो है नमक आंदोलन भी हुआ था, और आज तक जो है नमक की कीमत बहुत ही कम में मिल जाता आप लोग को, यही वजह है, नहीं तो आज की डेट में नमक का भी कीमत ज़्यादा ही होता। अभी आप देख सकते हैं दस से बारह रुपया पंद्रह रुपया केजी के मिल जाता है नमक, क्योंकि नमक आंदोलन किए थे महात्मा गांधी जी ने। अगला प्रश्न हमारे पास है, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो सोलह नंबर का जो राइट आंसर करना है सी करना है, उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में।
ठीक है, अगला प्रश्न हमारे पास है सत्रह नंबर, कार्ल मार्क्स का, कार्ल मार्क्स की पुस्तक का नाम क्या है? कार्ल मार्क्स का पुस्तक का नाम क्या है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा डी, बी एवं सी दोनों, बी सी दोनों। दास कैपिटल याद रखेंगे आप लोग, दास कैपिटल और कम्युनिस्ट मैनिफेस्टा, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टा दोनों जो है उन्हीं का पुस्तक है। अगला प्रश्न हमारे पास है अठारह नंबर, किसने कहा मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम, महानतम देन है सबसे बड़ा तोहफा? किसने कहा मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम देन है सबसे बड़ा तोहफा? और इसका जो अठारह नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, मार्टिन लूथर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगला प्रश्न हमारे पास है उन्नीस नंबर, इटली और जर्मनी के एकीकरण के विरुद्ध निम्न में कौन आया था? इटली और जर्मनी के एकीकरण में विरुद्ध में करने के लिए निम्न में से कौन आया था? तो ऑस्ट्रेलिया आया था। कौन आया था? ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न हमारे पास है बीस नंबर, जर्मन के एकीकरण का प्रमुख वास्तुकार कौन थे? जर्मन के एकीकरण के वास्तुकार कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, बिस्मार्क। अगला प्रश्न हमारे पास है इक्कीस नंबर, और इक्कीस नंबर कह रहा है जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्रिय होते हैं। जब हम लोग लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्रिय होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, मतलब समाज द्वारा स्त्रियों और पुरुषों को दी गई असमान भूमिकाएं। अगला प्रश्न हमारे पास है बाईस नंबर, क्या निम्नलिखित में कौन संघ राज्य की विशेषता नहीं है? निम्नलिखित में कौन संघ राज्य की विशेषता नहीं है? तो बाईसवें नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी, इकहरी शासन व्यवस्था। अगला प्रश्न हमारे पास है तेईस नंबर, इनमें से कौन सी एक बात लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है? तो तेईस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, बहुसंख्यकों का शासन। अगला प्रश्न हमारे पास है चौबीस नंबर, भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है, निम्नलिखित में से किसने यह घोषणा की गई थी? निम्नलिखित में से किसमें यह घोषणा की गई थी? भारत जो है एक लोकतांत्रिक राज्य है, यह किसमें घोषित की गई थी? तो इसका जो चौबीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ए, प्रस्तावना में, प्रस्तावना में इसका राइट आंसर ए। अगला प्रश्न हमारे पास है पच्चीस नंबर, कह रहा किस लोकसभा चुनाव के बाद महिला महिलाओं की भागीदारी 10% से अधिक हो गई। ठीक है, जो अभी के डेट में तो आप लोग को पता है महिलाओं को कितना छूट दिया जा रहा है, ये चीज़ आप लोग देख ही रहे हैं। और लोकसभा चुनाव के बाद महिलाओं की भागीदारी जो थी 10% से और अधिक कर दिया गया। तो 25 नंबर का जो आप लोग को राइट आंसर हो जाएगा ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, सोलहवीं लोकसभा में। अगला प्रश्न हमारे पास है छब्बीस नंबर, भारत में संघ एवं राज्यों के बीच अधिकारों का विभाजन कितनी सूचियों में हुआ? तो 26 नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, तीन सूचियों में हुआ था। यार अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और हाँ, इसका पीडीएफ यदि आप लोग चाहते हो तो telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे रखा हूँ, जहाँ से आप लोग को पीडीएफ बिल्कुल फ्री में हो मिल जाएगा। और चैनल को पहली बार देख रहे हो, चैनल पे पढ़ रहे हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल कर लेना, क्योंकि इसी पे आप लोग को एक से एक नए नए अपडेट मिलते रहेगा। ठीक है, तो यहाँ आप देखिए कह रहा सत्ताईस नंबर में, सत्ताईस नंबर में निम्नलिखित में कौन, निम्नलिखित में कौन लोकतंत्र, लोकतंत्र में रंगभेद क्या विरोधी नहीं थे? निम्नलिखित में कौन लोकतंत्र में रंगभेद के विरोधी नहीं थे? सत्ताईस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा जेर गुडी, जेर गुडी, इसका राइट आंसर डी। अगला प्रश्न जो हमारे पास है 28 नंबर, वर्तमान में नेपाल के शासक प्रणाली क्या है? जो अभी प्रेजेंट टाइम में नेपाल का शासक प्रणाली क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा लोकतंत्र। क्या हो जाएगा? लोकतंत्र। अगला प्रश्न हमारे पास है 29 नंबर, राजनीतिक दलों की मान्यता और उसका चिन्ह किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? राजनीतिक दलों का जो मान्यता है उनका और चिन्ह जो होता है, जो आप देखते हैं कमल, खटिया फटिया जो भी चिन्ह है राजनीतिक वगैरह का, राजनीतिक दलों का, वो किसके द्वारा प्रतिपादित किया जाता है? तो निर्वाचन आयोग के द्वारा। जो निर्वाचन आयोग होते हैं वही देते हैं, जो छाप होते हैं लालटेन छाप, तीर छाप वगैरह। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे पास है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में देश के सभी नागरिकों को कौन सा मूल अधिकार दिया गया? तो तीसवें नंबर का जो राइट आंसर हो गया वो हो जाएगा बी, स्वतंत्रता का अधिकार, सॉरी समानता का अधिकार। क्या हो जाएगा बी नंबर में? समानता का अधिकार। अगला प्रश्न हमारे पास है 31 नंबर, और 31 नंबर में है इकतीस नंबर में है निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? निम्नलिखित में कौन राष्ट्रीय दल नहीं है? तो इस देखिए भारतीय जनता पार्टी भी राष्ट्रीय दल है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस भी जो है राष्ट्रीय दल है, बहुजन समाज पार्टी भी राष्ट्रीय दल है, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल जो डी नंबर है और जिसके पहले राष्ट्रीय लगा हो वो ही राष्ट्रीय दल नहीं है। याद रखना है, जिसके पहले राष्ट्रीय लगा हो वही राष्ट्रीय दल नहीं है, राष्ट्रीय जनता दल। अगला प्रश्न बत्तीस नंबर, भारत ने गणतांत्रिक संविधान को कब अंगीकार किया? भारत ने गणतांत्रिक संविधान को कब अंगीकार किया? तो बत्तीसवें नंबर का राइट आंसर हो जाएगा सी आप लोग का 26 जनवरी 1950 में। 26 जनवरी 1950 में। अगला प्रश्न हमारे पास है तैंतीस नंबर, और तैंतीस नंबर है कि लोक जनशक्ति पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? अब देखिए क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से भी आप पूछे जा रहे हैं कि उनका चुनाव चिन्ह कौन सा है, ये आज इंसान कौन से राष्ट्रीय दल में है, तो ये सारा चीज़ भी अब पूछा जा रहा है, मतलब कुछ भी पूछ सकते हैं, ठीक है। लोक जनशक्ति चुनाव का जो होता है चिन्ह कौन सा है, पार्टी का चुनाव चिन्ह कौन सा है, लोक जनशक्ति, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी बंगला छाप। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बंगला छाप। अगला प्रश्न हमारे पास है, सरकार का कौन सा प्रकार सबसे अच्छा माना जाता है? सरकार का कौन सा प्रकार सबसे अच्छा माना जाता है? चौंतीस नंबर, और चौंतीस नंबर का जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा लोकतंत्र, ठीक है। और पैंतीस नंबर है, ग्राम कचहरी का प्रधान होता है, तो ग्राम कचहरी का प्रधान होता है सरपंच। कौन होते हैं? सरपंच। ग्राम कचहरी के प्रधान कौन होते हैं? तो सरपंच। इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारे पास है छत्तीस नंबर, जिस देश का राष्ट्रीय आय अधिक होता है वह देश कहलाता है। अब देखिए जिस देश का राष्ट्रीय आय जो है अधिक होगा, प्रति व्यक्ति राष्ट्रीय आय अधिक होगा, तो वह देश कौन सा होगा? तो सिंपल सी बात है, वह देश विकसित होगा। क्या होगा? जिसमें राष्ट्रीय आय अधिक हो रहा है, तो सिंपल सी बात है विकसित तो होगा ही रहा है वो देश। इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न अपन लोग करते हैं सैंतीस नंबर, भारत के किस राष्ट्र के प्रति व्यक्ति का आय सर्वाधिक है? भारत में जो है किस राज्य में हर व्यक्ति का आय अधिक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गोवा। कहाँ हो जाएगा? गोवा। डी। बिहार सबसे अति पिछड़ा राज्य में आता है, ठीक है, अति पिछड़ा राज्य में बिहार।
अगला प्रश्न हमारे पास है, निम्नलिखित में कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? निम्नलिखित में कौन मुद्रा का कार्य नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उत्पादन। अगला प्रश्न हमारे पास है उनचालीस नंबर, भारत का केंद्रीय बैंक कौन सा है? भारत का केंद्रीय बैंक जो है कौन सा है? तो आप लोग को मैंने पहले भी बताया था पार्ट वन में, आरबीआई, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो केंद्रीय बैंक है, मतलब सेंट्रल बैंक है। अगला प्रश्न हमारे पास है चालीस नंबर, ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? जो है ऊर्जा का जो है मुख्य स्रोत क्या है? यहाँ आप देखेंगे कोयला भी होगा, पेट्रोलियम भी होगा, विद्युत भी होगा, और इनमें से सभी है, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, क्योंकि हम लोग को कोयला और पेट्रोलियम विद्युत से ऊर्जा मिलता है, तो कोयला का मुख्य स्रोत यही सब है, ठीक है। तो भाई एक से लेके चालीस तक के प्रश्नों में से आप लोग कितने प्रश्नों का आंसर किए हो या पहले से जानते थे, आप हमें ये कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करके बताएं। साथ ही आप लोग एक लाइक करते जाएंगे, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है एक नई वीडियो बनाने के लिए। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल कर लेना। मिलते हैं एक नई वीडियो को लेकर, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।